प्याज में आठ रु किलो का उछाल, 20 से 28 रुपये पहुंचे भाव। प्याज की उपज में 20 परसेंट की कमी। प्याज के भाव में लगातार बढ़ोतरी। प्याज के भाव कम होने एवं प्रतिकूल मौसम के कारण प्याज का रकबा कम हुआ। प्याज के भाव में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। इसकी वजह प्याज की उपज में कमी आना है। पिछले दो तीन वर्षों के दौरान प्याज उत्पादक किसानों को भारी परेशानियों का सामना करना पड़ा। प्याज के भाव कम होने एवं प्रतिकूल मौसम के कारण प्याज का रकबा कम हुआ है। प्याज के भाव पर नियंत्रण के लिए सरकार हर संभव प्रयास कर रही है। सरकार ने प्याज इस वर्ष भी प्याज की खरीदी की। हालांकि पिछले वर्ष की तुलना में इस वर्ष प्याज की सरकारी खरीदी कम हुई है। पिछले वर्ष सरकार ने चौहत्तर हजार टन प्याज खरीदे था, वहीं इस वर्ष सरकार अब तक इकहत्तर हजार टन प्याज खरीद चुकी है। सरकार द्वारा जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार प्याज के रबी उत्पादन में लगभग 20 फीसदी की गिरावट आई है। वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि प्याज की कीमतों में स्थिरता बनाए रखने के लिए सरकार बफर स्टॉक से प्याज को रोकने या जारी करने का विकल्प अपनाएगी। वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि प्याज की कीमतों में वृद्धि प्रमुख उत्पादक क्षेत्रों में कम बारिश के कारण उपज में लगभग 20 फीसदी की कमी के कारण हुई है। सरकार ने इस वर्ष अब तक सुरक्षित भंडार, बफर स्टॉक के लिए लगभग इकहत्तर हजार टन प्याज खरीदा है। यह मूल्य स्थिरीकरण के लिए पाँच लाख टन खरीद के कुल लक्ष्य में शामिल है। उपभोक्ता मामलों के विभाग के एक वरिष्ठ अधिकारी ने कहा कि 20 जून तक केंद्र ने सत्तर हजार नौ सौ सत्तासी टन प्याज खरीदा है, जबकि पिछले वर्ष इसी अवधि में चौहत्तर हजार इकहत्तर टन प्याज खरीदा गया था। अधिकारी ने कहा कि इस वर्ष मूल्य स्थिरीकरण बफर के लिए प्याज खरीद की गति पिछले वर्ष के बराबर है। उन्होंने कहा कि सरकार मूल्य स्थिरीकरण के लिए पाँच लाख टन की खरीद का लक्ष्य हासिल करने की दिशा में आगे बढ़ रही है। प्याज के भाव को लेकर सरकार को उम्मीद है कि देश के अधिकांश भागों में मानसून की प्रगति के साथ खुदरा कीमतों में कमी आएगी। उपभोक्ता मामलों के विभाग द्वारा जुटाए गए आंकड़ों के अनुसार शुक्रवार को देश भर में औसत प्याज खुदरा मूल्य अड़तीस दशमलव छह सात रुपये प्रति किलोग्राम था, जबकि मॉडल मूल्य चालीस रुपये प्रति किलोग्राम था। मंडियों में प्याज के भाव में आठ रुपये किलो उछाल आ गया है। गत माह प्याज छह से अठारह रुपये किलो बिक रहा था, लेकिन प्याज में बीमारी लगने के बाद चार से पाँच दिन से मंडी में प्याज आठ रुपये किलो का भाव उछाल ले चुका है। वहीं इंदौर मंडी में प्याज के भाव 500 से 2800 रुपये क्विंटल रहे। Bureau report, market times TV.